इसके बारे में बात करते हैं मैंने पहले ही बताया कि टेंस का तालुक जो है वह वर्क से होता है आक्शन से होता है और टेंस भी आक्शन के बारे में हैं तो हम फ्यूचर कॉंटिनेस टेंस के बारे बात कर रहे हैं future यानि आगे हविश्य continuous यानि जो चल रहा है वह action जो जिस action के बारे में जब बात वरी वह action continuity में है, progress में है, वह भी action चल रहा है, खतम नहीं हुआ है, वह action चल रहा है, उसको future continuous tense बताता है, examples लेते हैं, I will be watching cricket match at 8, I will be watching cricket match at 8, I will be watching cricket match at 8, मैं 8 बजे cricket match देख रहा हूँगा, will be watching यहाँ पर future continuous है, will be watching, मैं 8 बजे cricket match देख रहा होगा, यह भविश्य में है, और यह action चल रहा होगा, उसको जिस वक्त यह बात हो रही है, 8 बजे, तो at a time, इस time पर यह action प्रोग्रेस में होगा, और examples लेते हैं, इस time tomorrow I will be in office, this time tomorrow I will be in office, इस वक्कल मैं office में होंगा, इस वक्कल मैं office में होंगा, इस वक्कल मैं office में होंगा, तो I will be in office tomorrow, इस time I will be in office tomorrow, मैं इस वक्कल office में होंगा, तो यह जो है future है, यह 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 कहें, I will be working in office, इस वक्कल मैं office में काम कर रहा होंगा, यह future continuous tense है, I will be, he will be meeting us next week, he will be meeting us next week, वो अगले हफ़ते हमें मिल रहा है, मिल रहा होगा वो अगले हफ़ते हमें मिल रहा होगा, He will be meeting future continuous है आस नहीं से वो हमें अगले हवते मिल रहा होगा यानि भविश्य में है और ये continuity में होगा मिल रहा होगा He will be meeting us next week My mother will be coming soon from Mumbai My Mother Will be Coming Soon From Mumbai मेरी मदा, मेरी मा आ रही है आ रही होगी Will be coming soon Will be coming soon from Mumbai आ रही होगी Mumbai से जल्दी Future mountainous tense Me will be watching मैं देख रहा हूँगा 8 बजे Will be coming आ रही होगी जल्दी Mumbai से या माई मदा Will be coming प्रम मुंबई ये भी चलेगा माई मदा Will be coming प्रम मुंबई मेरी मदा मुंबई से आ रही होगी या जल्दी आ रही होगी ये future continuous tense है ये future बता रहा है वो action प्रोग्रेस में है जिस वक्त बात हो रही है future continuous tense वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू